नमस्कार, आपका हमारे न्यूज़ चैनल यूके 24 न्यूज़ में स्वागत है। जोशीमठ में आज ढाए जाएँगे असुरक्षित भवन, होटल मालिक धरने पर बैठे, सीएम ने दिया एक माह का वेतन। एक और जोशीमठ की भवनों और इमारतों में दरारें चौड़ी होती जा रही हैं, दूसरी ओर इनको गिराने में प्रशासन की टीम को विरोध भी झेलना पड़ रहा है। मंगलवार को जिला प्रशासन की टीम लाव लश्कर के साथ भवन तोड़ने पहुँची तो प्रभावित लोग विरोध में उतर आए। ऐसे में ध्वस्तीकरण की कार्रवाई आज तक के लिए टाल दी गई थी। उधर सीएम पुष्कर सिंह धामी ने अपना एक महीने का वेतन मुख्यमंत्री राहत कोष में दिया है। राहत कोष के धन का उपयोग जोशीमठ आपदा पीड़ितों की मदद के लिए किया जाएगा। वहीं मलारी होटल के मालिक तेज सिंह राणा व उनके परिजन मुआवजे की मांग को लेकर होटल के बाहर बैठे हैं। प्रशासन ने दिया अपना तर्क, दूसरी ओर अधिकारियों का कुछ और ही कहना है। सचिव आपदा प्रबंधन डॉक्टर रंजीत सिन्हा ने कहा कि ऊँचे भवनों को तोड़ने के लिए क्रेन की आवश्यकता है। क्रेन इस समय यहाँ नहीं मिल पाई, इसलिए देहरादून से क्रेन भेजी गई है। देहरादून से चली क्रेन बुधवार को जोशीमठ पहुँच जाएगी। उधर सचिव मुख्यमंत्री मीनाक्षी सुंदरम ने कहा कि सीबीआरआई की टीम देरी से मौके पर पहुँची, इसलिए पहले दिन भवन और इमारत ध्वस्तीकरण की कार्रवाई शुरू नहीं हो पाई। वहीं देहरादून में मुख्य सचिव डॉक्टर एस एस संधू ने मंगलवार को अधिकारियों से फिर बैठक ली। मुख्य सचिव ने खतरनाक स्थिति में पहुँच चुके भवनों को प्राथमिकता के आधार पर ढहाने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि एक भी भवन ऐसा नहीं रहे जिसमें रहने से जान माल का नुकसान हो सकता है। 723 पहुँची दरार वाले भवनों की संख्या छियासी असुरक्षित। जोशीमठ में असुरक्षित भवनों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। मंगलवार को प्रशासन द्वारा 45 भवन और चिन्हित किए गए। इस तरह अब कुल 723 भवन असुरक्षित चिन्हित किए जा चुके हैं। इसमें से छियासी भवनों को पूरी तरीके से असुरक्षित घोषित कर लाल निशान लगा दिए गए हैं। जल्दी इन भवनों को ढहाने की कार्रवाई शुरू होगी। चार सौ बासठ परिवार विस्थापित किए गए। चमोली जिला प्रशासन की ओर से अब तक चार सौ बासठ परिवारों को अस्थायी रूप से विस्थापित किया जा चुका है। मंगलवार को तीन सौ इक्यासी लोगों को उनके घरों से सुरक्षित ठिकानों पर शिफ्ट किया गया, जबकि इससे पहले इक्यासी परिवार को शिफ्ट किया गया था। प्रशासन की ओर से अब तक विभिन्न संस्थाओं भवनों में कुल तीन सौ चवालीस कमरों का अधिग्रहण किया गया है। इसमें चौदह सौ पच्चीस लोगों को ठहराने की व्यवस्था की गई है। केंद्रीय एजेंसियों का जोशीमठ में जमावड़ा। मंगलवार को गृह मंत्रालय की टीम सचिव सीमा प्रबंधन की अध्यक्षता में जोशीमठ पहुँची और स्थिति का आकलन किया। इसके अलावा केंद्रीय एजेंसियाँ एनजीआरआई, एनआईएच, सीबीआरआई, एनआईडीएम की टीम पहले से ही जोशीमठ में डेरा जमाए हुए हैं। सचिव आपदा प्रबंधन डॉक्टर रंजीत सिन्हा ने बताया कि आईआईटी रुड़की की टीम को भी मौके पर भेजा जा रहा है। ड्रोन टेक्नोलॉजी का हुआ सफल ट्रायल, 40 मिनट में देहरादून से उत्तरकाशी पहुँची वैक्सीन। उत्तराखंड के गाँव में रहने वाले लोगों को अब मेडिकल सुविधाओं के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब बीमार के घर तक दवाइयां पहुंच जाएँगी, वो भी बहुत थोड़े समय में। राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने सूचना प्रौद्योगिकी का लाभ उठाते हुए ड्रोन की मदद से ग्रामीण इलाकों में वैक्सीन पहुँचाने का ट्रायल किया। स्वास्थ्य द्वारा ड्रोन से किया गया ये ट्रायल सफल साबित हुआ। जिला अस्पताल के डॉक्टर ने बच्ची के पित्ताशय में बताई पथरी, संयुक्त चिकित्सालय में नॉर्मल आई रिपोर्ट। पौड़ी में एक डॉक्टर को एक मासूम की सेहत के लिए गलत परामर्श देना भारी पड़ गया। मासूम के पिता द्वारा इस मामले में शिकायत डीएम से करने के बाद स्वास्थ्य विभाग हरकत में आया। वहीं बच्ची के पिता का कहना है कि डॉक्टर के गलत परामर्श से उनके परिवार को मानसिक कष्ट से गुजरना पड़ा है।
उत्तरायणी मेले में छाया माया उपाध्याय की आवाज का जादू अमित गोस्वामी ने भी झुमाया। कड़ाके की ठंड हल्दूचौड़ के उत्तरायणी मेले में बेअसर साबित हो रही है। उत्तराखंड की संस्कृति के रंगों से सरोवर उत्तरायणी मेले में गीत संगीत की ऐसी महफिल सज रही है कि दर्शक झूम रहे हैं। मंगलवार की शाम उत्तराखंड की लोकप्रिय गायिका माया उपाध्याय और अमित गोस्वामी के नाम रही। मसूरी में अवैध निर्माण मिलने पर एसडीएम ने किया चालान, मोबाइल टावर सीज। मसूरी में अवैध निर्माण पर लगातार प्रशासन द्वारा चोट की जा रही है। इसके बावजूद भी नियमों को दरकिनार कर निर्माण किया जा रहा है, जिसको लेकर शासन प्रशासन और मसूरी देहरादून विकास प्राधिकरण ने कमर कस ली है। सर्दी का सितम, मिनी स्विट्जरलैंड चोपता में बर्फबारी नहीं होने से पर्यटन व्यवसाय चौपट। उत्तराखंड में विंटर सीजन में सैलानी बर्फबारी का आनंद लेने आते हैं, लेकिन इस बार उनके हाथ मायूसी लग रही है। मौसम मेहरबाना होने के कारण कई हिल स्टेशनों से पर्यटक वापस लौट रहे हैं। इसका असर पर्यटन व्यवसाय पर भी पड़ रहा है। वहीं हाड़ कपा देने वाली ठंड ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। डाक विभाग के कर्मचारी पर एक लाख की धोखाधड़ी का आरोप, मुकदमा दर्ज। हरिद्वार औरंगाबाद इलाके में से डाक विभाग के कर्मचारी ने अपने एक ग्राहक से धोखाधड़ी कर लाखों रुपए हड़प लिए, लेकिन विभागीय पूछताछ में कर्मचारी ने आरोपों को नकारा है। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। हरिद्वार में गंगा नहर में कूदा सहारनपुर का किशोर, रेस्क्यू में जुटी पुलिस। मंगलवार शाम सहारनपुर निवासी एक पंद्रह वर्षीय किशोर ने लोहे के पुल से गंगा नहर में छलांग लगा दी। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची। किशोर की तलाश में सर्च अभियान चलाते हुए तलाश की गई। देर शाम तक भी उसका कुछ पता नहीं चल पाया। कांग्रेस शिष्टमंडल ने सीएम से की मुलाकात, जोशीमठ भूधसाव को लेकर सौंपा ज्ञापन। कांग्रेस नेताओं का शिष्टमंडल ने जोशीमठ भूधसाव को लेकर सीएम पुष्कर सिंह धामी को ज्ञापन सौंपा। इस दौरान कांग्रेस ने जोशीमठ पीड़ितों को जल्द से जल्द राहत पहुंचाने और टिहरी बांध प्रभावितों की तरह एक साथ विस्थापित करने की मांग की है। अभिनेत्री अमृता सिंह के मामा की प्रॉपर्टी कब्जाने वाला भूमाफिया गिरफ्तार, पूरा मामला जानिए। अभिनेत्री सारा अली खान की मां अमृता सिंह के मामा मधुसूदन बिम्बेट की प्रॉपर्टी कब्जाने का प्रयास करने वाले भूमाफिया नाथीराम को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी पर पुलिस ने दस हजार रुपए का नाम भी घोषित किया था। इस मामले में पुलिस तीन आरोपियों को पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है, लेकिन नाथीराम हाथ नहीं आ रहा था। बदमाशों ने खेत में काम कर रहे किसान को उतारा मौत के घाट, हथियार लहराते हुए फरार। रुड़की के भगवानपुर थाना क्षेत्र में किसान की गोली मारकर हत्या कर दी गई। वारदात को अंजाम देने के बाद बदमाश मौके से फरार हो गए, जिनका पुलिस को कोई सुराग नहीं लगा है, न ही हत्या के कारणों का पता चल पाया है। रुद्रपुर में पुलिस के हाथ आए चरस तस्कर, तस्करी के खिलाड़ी की तलाश। उत्तराखंड पुलिस हर कीमत पर नशा तस्करों की कमर तोड़ना चाहती है। इसको लेकर पुलिस लगातार कार्रवाई भी कर रही है। रुद्रपुर के पुल भट्टा क्षेत्र में पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार किया है, जिसके पास से भारी मात्रा में चरस बरामद हुआ है। मसूरी में अवैध निर्माण मिलने पर एसडीएम ने किया चालान, मोबाइल टावर सीज। मसूरी में अवैध निर्माण पर लगातार प्रशासन द्वारा चोट की जा रही है। इसके बावजूद भी नियमों को दरकिनार कर निर्माण किया जा रहा है, जिसको लेकर शासन प्रशासन और मसूरी देहरादून विकास प्राधिकरण ने कमर कस ली है। कलयुगी पिता को कोर्ट ने सुनाई छह साल की सजा, आठ साल की बेटी से किया था रेप का प्रयास। नाबालिग बेटी से दुष्कर्म करने के प्रयास मामले में सुनवाई करते हुए रुद्रपुर पॉक्सो कोर्ट ने पिता को दोषी करार देते हुए सजा सुनाई। मामले में कोर्ट ने दोषी पिता को छह साल की कठोर कारावास, पचास हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया है।
राहुल गांधी के पुजारियों पर दिए गए बयान से भड़के रामदेव, आरएसएस ने भी भेजा कानूनी नोटिस। राहुल गांधी ने भारत तपस्वियों का देश है, पुजारियों का नहीं बयान दिया था, जिसको लेकर बाबा रामदेव ने राहुल गांधी पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि ऐसा बयान देने से बचना चाहिए, इससे समाज में भेदभाव की दीवार खड़ी होती है। भारत तपस्वी, ब्राह्मण और पुजारी सभी का देश है। वहीं राहुल के आरएसएस को कौरव बताने को लेकर हरिद्वार अखिल क्षत्रिय महासभा और आरएसएस ने नोटिस भेजा है। जोशीमठ भूधसाव संकट। जोशीमठ भूधसाव एनआईटी उत्तराखंड के वैज्ञानिक करेंगे संकट का अध्ययन, बचाव का रास्ता खोजेंगे। National institute of technology Uttarakhand की एक टीम जोशीमठ में भूधसाव संकट के कारणों का पता लगाने के लिए ग्राउंड जीरो पर पहुंचकर स्टडी करने जा रही है। इस टीम में वैज्ञानिक आपदा के कारणों का असल कारण जानने की कोशिश करेंगे, साथ ही भविष्य में ऐसी स्थिति को होने से रोकने का रास्ता भी खोजेंगे। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना के सुरंग की दीवार पर पड़ी दरार, चिंता में अधिकारी। उत्तराखंड के जोशीमठ में भूधसाव के बीच सूबे के कई जगहों से दरारों की खबर सामने आ रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के महत्वाकांक्षी ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना के तहत बनाई जा रही रेलवे सुरंग की दीवार पर भी दरार देखने को मिल रही है। यह दरार अटाली से सामने आई है, जहां पहले ग्रामीणों के घरों और खेतों में दरारें देखी जा चुकी हैं। गन्ना विभाग के सीएम धामी ने की समीक्षा बैठक, आधुनिकीकरण पर जोर देने को कहा। गन्ना किसानों को भुगतान और घाटे में चल रही चीनी मिल को लेकर सीएम पुष्कर सिंह धामी ने गन्ना विभाग के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। बैठक में सीएम ने चीनी मिलों के आधुनिकीकरण और उनकी आय बढ़ाने को लेकर प्रयास करने के निर्देश दिए। तमिंड गांव के नितिन को मिलेगा राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार, गुलदार से बचाई थी अपनी और अपने भाई की जान। रुद्रप्रयाग के नितिन रावत को आगामी 17 जनवरी को दिल्ली में राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। नितिन ने आदम्य साहस का परिचय देते हुए गुलदार से अपनी और अपने भाई की जान बचाई थी। गुलदार के हमले के बाद भी नितिन ने पूरी हिम्मत से अपना बचाव किया और उसके बाद भाई को भी बचाया। सरकारी नौकरियों में 30 प्रतिशत रिजर्वेशन का रास्ता साफ, राज्यपाल ने महिला आरक्षण बिल को दी मंजूरी। राज्यपाल गुरमीत सिंह ने उत्तराखंड महिला क्षैतिज आरक्षण विधेयक को मंजूरी दे दी, जिसके बाद से सरकारी नौकरियों में महिलाओं को 30 प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण का रास्ता साफ हो गया है। गौर हो कि पूर्व में हाईकोर्ट ने महिला क्षैतिज आरक्षण के शासनादेश पर रोक लगा दी थी। जोशीमठ संकट, प्रभावितों से मिली उमा भारती, त्रिवेंद्र सरकार पर लगाया बड़ा आरोप। पूर्व केंद्रीय मंत्री उमा भारती जोशीमठ पहुंची। जोशीमठ में प्रभावित परिवारों से उन्होंने मुलाकात भी की। इस दौरान उन्होंने जोशीमठ भूधसाव के लिए अलकनंदा धौली गंगा पर बन रहे पावर प्रोजेक्ट की टनल को दोषी ठहराया। साथ ही इस प्रोजेक्ट को मंजूरी दिलाने के लिए तत्कालीन त्रिवेंद्र सिंह रावत सरकार और शासन के अधिकारियों को दोषी ठहराया है। उन्होंने सोशल मीडिया के जरिए अपनी चिंता जाहिर करते हुए लिखा कि देवप्रयाग को भी टिहरी की तरह डुबोने और गंगा को झील बनाने की तैयारी की जा रही है। उत्तराखंड से संबंधित ऐसी ही खबरें पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक व सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।